कल तक मैं आपसे जो बात कर रहा था वो अश्टांग हिर्दयम का एक हिस्सा था जिसमें आवो हवा तासीर रहने वाला इस्थान उसका महत्तु वहां की मिट्टी उसका महत्तु वगएरा वगएरा अब मैं सीधे आपके शरीर पर आ रहा हूँ बागवट जी मनुष शरीर के बारे में ये कहते हैं कि ये मनुष का शरीर सबसे महत्तु पूर्ण है और बहुत प्रयासों के बाद मिलता है ये आपने कई बार सुना होगा आपके पूर्व जनम के बहुत सत्कर्म हो तो आपको मनुष शरीर मिलता है और बागवट जी ने एक जगे कहा है कि आप ही हैं जो मोक्ष धारण कर सकते हैं ऐसा कहा जाता है इस देश में कि जानवरों में, पशु पक्षियों में और कीडे मकोडों में मोक्ष की इस्थती नहीं आती मनुष योनी ही हैं जिसमें आप मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो उनकी मोक्ष की परिभाशा बहुत सुंदर है मोक्ष क्या है? हम सब लोगों ने कई बार अलग-अलग समय अलग-अलग लोगों से सुना होगा कि मोक्ष ऐसा है मोक्ष ये है बागवट जी की परिभाशा बिलकुल साफ और सरल सीधी है वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति मनुष्य इस्तरी हो या पुरुष कोई भी अपने दुखों को दूर कर ले और दूसरों के दुखों को दूर करने का काम करें वही मोक्ष का अधिकारी है जो व्यक्ति मनुष्य अपने दुखों को दूर करें और दूसरों के दुखों को दूर करने का सतत प्रयास करें उसमें सफलता मिले न मिले सफलता की बात नहीं कहते है वो यह कहते है कि प्रयास करे इमांदारी से प्रयास करे तो उसको मोक्ष होता है मने इस परिभाशा को अगर आप थोड़ा व्यापक करें दुखों से मतलब क्या तो बागवट्टी जी कहते हैं कि तीन तरह के दुख सारी दुनिया में है मनुष्य को भी है हर एक को है एक तो देहिक दुख शरीर का दुख देहिक दुख दूसरा है देविक दुख भगवान का दिया हुआ कोई दुख जो आपके शरीर से अलग है भगवान ने आपको कोई दुख दे दिया अचानक से आप गरीब हो गए या अचानक से आपके घर में कोई दुरगटना हो गई आग लग गई धरती कम पा गया, भू कम पा गया आपका घर तूट गया, सब कुछ तहस नहस हो गया सुनामी आ गया ये देविक दुख और तीसरा और आखरी दुख है भौतिक दुख भौतिक दुख में सबसे ज़्यादा यही है गरीबी, बिरोजगारी, भुखमरी तो वो बागवटी जी कहते हैं कि देहिक, देविक और भौतिक तीनों दुखों से जो व्यक्ति मुक्त हो और दूसरों को मुक्त करने का रात दिन प्रयास करे वही मौक्ष का अधिकारी है आगे के सूत्र में वो ये कहते है कि अगर आपने अपने जीवन के तीनों दुख दूर कर लिए और आप दूसरों के दुखों को दूर करने के लिए कुछ नहीं करते तो माफ कीजे आप कभी भी मोक्ष के अधिकारी नहीं हो सकते हमारे यहां बहुत सारे सादू संथ हैं जो हिमाले में जाके तपस्या करते है तो उनकी जो तपस्या है हिमाले की वो अपने दुखों को दूर करने तक सीमित है अगर वो वापस हिमाले से लोटकर समाज के दुख को दूर नहीं करेंगे तो किसी को भी मोक्ष नहीं होगा बागवटी जी कहते हैं कि कोई सद ग्रहस्त व्यक्ति है वो स्वामी नहीं है, महात्मा नहीं है, तपस्वी नहीं है लेकिन अगर वो अपने दुखों से दूर करते हुए दूसरों के दुखों को दूर करने के काम में लगा हुआ है तो वो कहते हैं कि वो तपस्या करने वाले से ज़्यादा बहतर है बले ही वो सद ग्रहस्त है और वो ये कहते हैं कि ज्यादा समय बागवट्य जी मानते हैं कि सद ग्रहस्त ही है जो दूसरों के दुखों को दूर करने में ज्यादा मदद कर सकते है क्योंकि उन दुखों का अनुभव उन्हें है जिसका दुख वो दूर करने का कोशिश करें इसका मतलब ये है कि बागवटी जी की परिभाशा में ग्रहस्ति होना, माने सद ग्रहस्त होना ज्यादा बड़ी बात है वो सादू संतों के बारे में कहते हैं सिर्फ अपने दुखों के दूर करने के चक्कर में लगे हुए है भगवान से इनकी जो वारतालाप है या संबाद है वो अपने तक्सीमित है समाज के लिए सिर्फ प्रार्थना करके बंद कर देते हैं आगे नहीं बढ़ते इसलिए वो कहते हैं कि आप अपने दुख दूर करें दूसरों के दुख दूर करने के काम में सतत लगें बले प्रयास आपका सफल हो नहो सफलता की बात वो नहीं कहते हैं वो यह कहते हैं कि सफलता सफलता वो सब इश्वर के हाथ में हैं आपके हाथ में नहीं हैं आप अगर प्रयास कर रहे हैं, तो पक्का मानिये कि आपकी मोक्ष में जाने की तैयारी है, यह है उनका सूत्र, यहां से उनकी एक दूसरी यात्रा शुरू होती है, और इस यात्रा में वो यह कहते हैं कि सबसे बड़ा दुख है देहिक दुख, शरीर का दुख, दूसरा है देविक दुख, भगवान का, और तीसरा है बहुतिक दुख, तो आपसे बहुतिक दुख की बात करना, मैं समझता हूँ, कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि आप जिस व वो देहिक दुख के बारे में बात करूँगा, आपका शरीर, शरीर का दुख दूर कैसे करें, तो बागवट जी का सूत्र है, वो ये कहते हैं कि शरीर दुख दूर करने के लिए सबसे महत्तुपून है आपका पेट, ये जो पेट है, शरीर का मद्द भाग, वो ये कहते ह कि शरीर का दुख दूर करने में सबसे बड़ी भूमिका इसकी है। अगर मैं कहूं 90 प्रतिशत बीमारियां हमारे जीवन की पेट से जुड़ी हुई है। पहली बात जो मैंने आपको पहले दिन कही थी कि जिन्दगी की बीमारियों में 85 प्रतिशत ऐसी हैं जिनको आप खुद ठीक कर सकते हैं। प्रतिशत बीमारियां हैं उनमे 90 प्रतिशत पेट से हैं। तो बागबटी जी कहते हैं कि पेट आपके जीवन का सबसे महतुपूर अंग है शरीर के लिए और आपको दुख से बचाने के लिए। तो जीवन में पेट से होने वाला कोई दुख नहीं होगा, माने 90 प्रतिशत बीमारियां नहीं होगी और ये 90 प्रतिशत बीमारियों की संख्या अगर गिनूं तो 148 हैं। माने आज से मैं जो सूत्र बताने जा रहा हूँ, इनका पालन अगर आप करेंगे तो आप अपने जीवन में 148 बीमारियों से हमेशा बचेंगे। और बागवट्टे जी का ये कहना है कि बीमारियों से बचना बहुत महत्तुका है, बनिस्बत की बीमारियों का इलाज करना। अंग्रे जी में अक्सर आपने सुना है, प्रिवेंशन इस बैटर देन क्योर। तो आप अगर बीमारियों से बच रहे हैं, तो वो कहते हैं कि ये सबसे महत्तुका है, तो आप उनको आज के सूत्रों को थोड़ा ज्यादा ध्यान से सुने, वैसे तो आप सभी सूत्र ध्यान से सुन रहे हैं, लेकिन आज के जो सूत्र हैं, वो जिन्दगी का फंक्शनल ह पार्ट है, है, इस Functional PART में सबसे पहला सूत्र बागवटी जी का, बागवटी जी के लिए उनके 7000 सूत्र सभी महत्वके हैं, सभी महत्वके हैं, उन 7000 में से मैं ने कुछ कुन कर निकाले हैं, जो मुझे लगता है, 2007 के हिसाब से बहुत महत्वके हैं, हो सकता है, साड़े तीन हजार साल पहले कोई सूत्र बहुत महत्यूके हो और अब 2007 में हमारी जीवन शैली के हिसाब से वो उतने महत्यूके नहीं क्योंकि बागवट्ट जी ने जिस जीवन शैली में रहते हुए वो सूत्र लिखे है वो रिशी मुनियों की जीवन शैली में थोड़ा अंतर है तो आपकी जीवन शैली के हिसाब से मैंने जो सूत्र निकाले और जिनको मैं महत्तुका करम देता हूँ उसमें सबसे पहला सूत्र संस्कृत में वो कहते हैं कि पेट जिंदगी मर आपका अच्छा रहे दुरुस्त रहे इसका मतलब यह है कि आप जो कुछ भी खा रहे है उसका ठीक से आप पाचन करते रहे वो कई बार यह लिखते हैं अपने सूत्रों में कि खाना महत्तुका नहीं है खाने को पचाना महत्तुका है आपने खाने को खाया यह इतना महत्तु नहीं है जिसको आपने खाया उसको पचाया ये ज़्यादा महतुका है क्योंकि भोजन पचेगा तो रस बनेगा उसी रसमें से मास, मज़ा, रक्त, मल, मूत, वीर, मेद ये सब बनेगा, अस्तियां बनेंगी और वही आपके शरीर के लिए आगे जीवन में काम आएंगे तो खाया वो महतुका, उससे भी ज़्यादा महतुका खाया हुआ पचाया तो वो कहते हैं कि पेट हमेशा दुरुस्त रहे माने पाचन क्रिया आपकी हमेशा अच्छे से चलती रहे इसके लिए पहला सूत्र उन्होंने लिखा भोजनांते विशमवारी ये पहला सूत्र, मेरे हिसाब से, उनके हिसाब से ने, मेरे हिसाब से पहला सूत्र भोजनांते विशमवारी इसका सीधा सार्थ है, भोजन के अंत में पानी पीना, विश पीने के बराबर है सूत्र ये है भोजन अंते भोजन अंते आप जानते संस्कृत में मिला के कहने की परंपरा है भोजन अंते भोजन के अंत में भोजन अंते विशमवारी विश समस्ते हैं आप जहर जहर जैसा क्या है पानी भोजन के अंत में पानी जहर के जैसा है विश के जैसा है ये सूतर है अब इसको थोड़ा व्याख्याईत करता हूँ ताकि समझ में आए भोजन के अंत में पानी विश्के जैसा है ये बात वो कह रहे हैं इसको समझना चाहिए कि क्या कह रहे है सूत्र उतना ही है समझने के लिए मैं आपको बहुत उधारन दूँगा ताकि आप जल्दी पता कर पाएं बागवट्टी जी ने एक सूत्र में ये कहा है कि हमारा जो शरीर है इसका जो मुख्यो स्थान पेट है इसमें एक स्थान होता है पेट के अंदर नाभी left side में नाभी से थोड़ा उपर जहां मेरा हाथ रख़ा हुआ है इस इस्थान को कहते हैं जठर, संस्कृत में कहते हैं जठर, हिंदी में कहते हैं आमाशय, जठर, आमाशय, अंग्रेजी में चाहें तो एपिगेस्टर कब, तो ये जो जठर इस्थान है, बागवट्टी जी कहते हैं कि इसमें अगनी प्रदीप्त होती है, उसी को कहते हैं ज जठर अगनी जठरागनी तो वो कहते हैं कि जो आपका जठर इस्थान है इसमें अगनी प्रदीप्त होती है और भोजन जो कुछ भी आप करते हैं वो पहले जठर में ही जाता है आमाशे में एकठा होता है वहां अगनी प्रदीप्त होती है वो अगनी भोजन का पाचन करती ह ये है महथ्त्यू की बार अब अग्नी प्रदीपत हुई आपने भोजन किया अग्नी प्रदीपत हुई और बागवट्टि जी इसके लिए एक सुंदर शलोक लिखा है लमबा है लेकिन हिंदी में बताता हूं वो ये कहते हैं कि खाते ही अगनी प्रदीप्त होती है ऐसे ही जैसे आप बिजली के स्विच को आउन करते ही लाइट जलती है यह आटोमेटिक है अपने आप होती है आपने रोटी का पहला टुकडा मुँ में डाला और जैसे ही टुकडे को चबाना शुरू किया लार बनना हुआ तुरंत अगनी प्रदीप्त हो जाती है पहले ही टुकड़े में तो ये अगनी प्रदीप्त हुई अब आप जो भोजन कर रहे हैं ये इस अगनी के प्रभाव में पचेगा तो भोजन के पचने की क्रिया में पहले भोजन रस में बदलेगा पहले पेस्ट बनेगा जैस अगनी भोजन को पचा रही है और आपने भोजन पूरा करते ही पानी पीलिया गड़ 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 तो क्या हुआ अगनी शान्त हो जाएगे आपके रसोई गैस में चूलहा जल रहा है गैस का और जलते हुए चूले पर पानी फेकिये तो बुझ जाएगा अगनी का पानी से मेल नहीं है दुश्मनी है तो आपके पेट में खाना खाते ही अगनी जल रही है अब आपने पीछे से गिलास दो गिलास पानी पीलिया कोई-कोई लोग तो लोटा भरके पीलेते हैं कई-कई लोग तो भोजन से जादा पानी पीलेते हैं तो ये जो पानी गया इसने अगनी को शान्त कर दिया अब अगनी शान्त हो गई तो फिर बागव्ट जी कहते हैं भोजन पचेगा नहीं वो सड़ेगा अब उन्होंने BCO सूत्र लिखे हैं कि भोजन पचेगा तो क्या होगा और भोजन सड़ेगा तो क्या होगा मैं सडने वाले हिस्सी की बात कर लेता हूँ वो कहते हैं कि भोजन अगर सडना शुरू हुआ तो सबसे पहले सबसे पहले गैस बनेगी वायू बनेगी वायू वायू और ये वायू आपकी जिंदगी हराम कर देगे और ये वायू की तीवरता जब बढ़ेगी तो गले में जलन होगी छाती में जलन होगी पेट में जलन होगी फिर और ज़्यादा तीवरता अगर ये हो गई वायू तो ये शरीर में जाएगी गूमेगी क्योंकि वायू को पकड़ना मुश्किल है जहां इस्थान मिलता है वहीं जाती है तो ये वायू पूरे शरीर में गूमेगी तो सिर गूमेगा आपको चक्कर आएंगे सिर में दर्द होगा पीठ में भी दर्द हो सकता है हिर्दा स्थान पर भयंकर दर्द हो सकता है कई बार तो इतना दर्द होता है कि आपको लगेगा कि heart attack आ गया लेकिन वो वायू का दर्द है heart attack नहीं और ये जो वायू बनी भोजन के सडने से इसी वायू में से बागवट जी ने सूची बनाई है कि एक सो तीन रोग पैदा होंगे एक सो तीन सबसे पहला रोग है उसमें एसिडिटी हाइपर एसिडिटी ज्यादा दिन अगर आपने ये चक्कर चलाया पानी पीने का तो अलसर, पैप्टिक अलसर और ज्यादा दिन चक्कर चलाया तो बवासीर, मोडव्याद, भगंदर ये सब रोगों की सूची है और अंत का एक रोग है कैंसर करक रोग एक सो तीन वे नंबर पर उन्होंने लिखा है करक रोग माने एसिडिटी से शुरू होकर आप कैंसर तक की यात्रा कर सकते है तो वो ये कह रहे है बाद में बागबटी जी कहते हैं वो भी बता देता हूँ वो दूरुका सुत्रे लेकिन यहीं पर ले आता हूँ कि आपका जो भोजन सड़ेगा इसको ध्यान से सुनियेगा तभी भोजन मैं से बागबटी जी के शब्द दूसरे हैं मैं आज के शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ तभी कॉलेस्ट्रॉल बनेगा सड़े हुए भोजन का ही बाई प्रोड़क्ट है कॉलेस्ट्रॉल अगर भोजन का पाचन हुआ तो कॉलेस्ट्रॉल शून ने रहता है वो cholesterol जो आपको हानी पहुँचाता है आप जानते हैं शरीर में दो तड़े का cholesterol है एक good और एक bad अच्छा cholesterol माने HDL high density lipoprotein खराब cholesterol माने LDL और उसका शोटा भाई VLDL very low density lipoprotein तो बागवटी जी कहते हैं कि यह जो खराब cholesterol है वो रक्त में तभी आता है जब भोजन पेट में सड़ता है इसका माने जिनको cholesterol बढ़ रहा है या बढ़ा हुआ है वो ध्यान दें उनको भोजन पच नहीं रहा उनका भोजन सड़ रहा है तो cholesterol बढ़ेगा तो heart attack भी आएगा cholesterol बढ़ेगा तो घुटने भी जड़ हो जाएंगे सारी संधियां आपकी एकदम कड़क हो जाएंगी आपको चलना फिरना मुश्किल हो जाएगा दस कदम चलना मुश्किल हो जाएगा तो वो यह कहते हैं कि जब 103 बीमारियां एक छोटी गलती से आती हो तो वो गलती कभी करना नहीं माने भोजन के बाद कभी पानी पीना नहीं यह है सूत्र अब जैसे यह सूत्र पूरा हुआ तुरंत आपके मन में प्रशन आएंगे कि पानी कभ पीना पहला ही प्रशन तो बागवट जी कहते हैं कि पानी कब पीना वो खुद ही उत्तर दे रहे हैं आगे के सूत्रों में क्योंकि शाहिद मालूम है कि मनुश्रकी जिग्यासाएं होने ही वाली है तो पहले सूत्र में लिख दिया भोजन अंते विशमवारी कि भोजन के अंत में पानी मत पियो अगले ही सूत्र में वो कहते हैं कि कम से कम डेळगंटे के बाद पानी पियो अब यह जो डेळगंटे का कैलकुलेसन है यह क्या है यह बागविटी जी कहते हैं कि जो आपने खाया वो आपके जटरिस्थान में डेढ़ घंटे तक अगनी के प्रभाव में रहता है देड़ घंटे तक और जानवरों के लिए भी उन्होंने बताया है वो कहते हैं कि जानवर जो कुछ खाते हैं उनके पेट में भी अगनी है जठर अगनी वहाँ चार घंटे तक अगनी का प्रभाव रहता है जानवरों के शरीर मनुष्य शरीर में एक से डेड़ घंटे का उन्होंने बताया और एक से डेड़ घंटे का वो बताया है तो अलग-अलग छेत्र के हिसाब से जैसे आप दक्षुन भारत में है कोई उत्तर भारत में है कोई पूरवी भारत में है अब मान लीजे उत्तरांचल का कोई आदमी इसी सूत्र को पढ़ेगा तो उसको तो अगनी का असर दो से धाई गंटे रहेगा पहाड़ वाला लेकिन आपके लिए मैं बात कर रहा हूं तो एक से डिड़ गंटा तो वो कहते हैं कि एक से डिड़ गंटे पेट में अगनी का प दिड़ गंटे के बाद पानी पीना ठीक है अब तुरंत आपके मन में सवाल आएगा भोजन के बीच में पीना के नहीं पीना और भोजन के पहले पीना के नहीं पीना बागबटे जी ने इसका उत्तर अगले सूत्रों में दिया है वो ये कहते हैं कि भोजन के पहले पानी पीना तो कम से कम 40 मिनट और अधिक से अधिक एक गंटा आपको सीधा सा हिसाब बताता हूँ 10 बजे खाना अगर खाना चाहते हैं तो 9 बजे से लेकर 9 बचकर 20 मिनट तक आप चाहें उतना पानी पी सकते हैं नो बजे से लेकर नो बज कर बीस मिनट तक और और बीच में पीना के नहीं तो इसके लिए बागवट्टी जी कहते हैं ये बहुत साइंटिफिक बात वोनोंने कही है बहुत साइंटिफिक है वो कहते हैं कि अगर आपके भोजन में दो अन हैं दो दो अन माने एक रोटी खा आप वो गेहूं और दूसरा चावल खा रहा ह। तो चावल और गेहूं दो अन है तो के और सामनी रूप से आप लिकी बहुझन में शायद दो यह था इसलिए मैं ये सृत्र ओक्र यह कंई लिए नहीं ह। तो दो अन खाते हैं भोजन में उनको एक अन की पूरती पूरी गई अब आप चावल खाने की तयारी कर रहे तो रोटी खाने के बाद चावल खाने से पहले आप जरूर पानी पीना लेकिन मात्रा कितनी तो वो कहते हैं दो या तीन घूट इतना ही उसके बाद जब दूसरा अन्ना आपने शुरू कर दिया फिर नहीं फिर तो पूरा आप भोजनी करके उठीए अब भोजन कर लिया तो गला साफ करने के लिए थोड़ा एक दो घूट और पी लेना गला साफ करने के लिए पानी पीने के लिए नहीं है वो गला साफ करने के लिए अब आपके मन में तुरंत एक प्रशना आएगा कि भोजन के अंत में क्या पीना फिर पानी तो नहीं पीना, डिड़ गंटे तक तो नहीं पीना, तो कुछ पी सकते हैं, तो बागवट जी ने तीन चीज़ें बताइए, उसके लिए पूरा सूत्र लिखा है, कि भोजन के अंत में सबसे अच्छी चीज जो पीने के लिए है वो है चाच, वो है मठा, दही का तक्र जो शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया वो तक्रम, तक्रम मने यही है लगबग, छाच, मठा के आसपास की चीज, तक्रम, वैसे तक्रम की उन्होंने परिभाशा दी है, कि दही को खूब अच्छे से मतने के बाद, उसका मखन जो निकल गया, तो मखन निकाल कर जो बचा, वो तक्रम, मखन रह गया तो वो लसी, लसी पीने के लिए नहीं कह रहे हैं, तक्रम की बात रहे हैं, तो आप भोजन के बाद जो सबसे अच्छी चीज पी सकते हैं, वो है चाच, वो है मठा, मठा शब्द एकदम अच्छा है, हिंदी का शब्द है, शायद आप सब समझते हैं, गुजराती हैं, तो चाच आप अच्छे से समझते हैं, तो चाच पी हैं या मठा पी हैं, ये सबसे अच्छी चीज, दूसरी सबसे अच्छी चीज उन्होंने बताई है, वो है दूद, दूद, दूसरी सबसे अच्छी चीज, और तीसरी सबसे अच्छी चीज बताई है फल का रस कोई भी फल का रस लेकिन वो कह रहा है मौसमी फल का रस जिस मौसम में जो फल आता है उसका रस माने मौसम के विरुद्ध के फल नहीं आज का मौसम आम का नहीं है तो आम का रस अभी पियें तो नहीं चलेगा आज का मौसम गन्य के रसका है तो गन्य का रस ही पिए थोड़े दिन के बाद संत्रे के रसका मौसम आ जाएगा तो संत्रे के रसका बागवटी जी कहते हैं कि जो चीज प्रकरती ने जिस समय में प्रचुर मात्रा में उपलब्द कराई हो उसका रस तो आप यह कहें कि cold storage से लाया हुआ संत्रा और उसका रस निकाला या मौसम्मी का रस यह सर्वनाश करेगा सत्यानाश नहीं सर्वनाश करेगा वो ये कहते हैं कि भगवान ने और प्रकरती ने आपके शरीर के हिसाब से सारी चीजों को सेट किया है और वो कहते हैं कि भगवान ने इस प्रकरती को बनाया है तो बहुत ही सोच समझ कर बनाया एक एक माइक्रो कैलकुलेशन उसने किये तब आपको ये प्रकरती के साथ उसने रखा है तो प्रकरती में जब जो चीज बहुत मात्रा में हो उसी का रस जैसे अभी टमाटर का सीजन है तो आप भोजन के बाद टमाटर का रस पी सकते हैं भरपेट इस समय गन्य के रस का सीजन है तो भोजन के बाद आप गन्य का रस भरपेट पी सकते हैं जो भी थोड़े दिन में अंगूर का सीजन आ जाएगा तो भोजन के बाद अंगूर का रस पी सकते हैं संत्रे का जब जब जो सीजन आए वो ध्यान रखना है अब इसमें आगे एक सूत्र है वो बहुत महरतु का है बागवटी जी कहते हैं मठा या छाच कब पीना दूद कब पीना रस कब पीना तो उसके लिए उन्होंने बहुत इस्पष्ट और बहुत जोर दे कर ये कहा है कि मठा हमेशा दुपहर के भोजन के बाद ही पीना सामन निलोगों के लिए असामन निलोगों के लिए बाद में बताऊंगा जो सामन निलोग हैं आपके मेरे जैसे मठा हमेशा दुपहर के भोजन के बाद ही पीना और दूद हमेशा रात के भोजन के बाद ही पीना दूद माने शाम को छे साथ बजे के भोजन के बाद ही पीना और जूस हमेशा सुबह के भोजन के बाद ही पीना सुबह का भोजन माने नाश्ता बागवट जी ने नाश्ता शब्द कहीं नहीं استعمال किया है सुबह का भोजन आप उसको नाश्ता कैसे तो सुबह के भोजन के बाद जूस दुपहर के भोजन के बाद मठा और रात के भोजन के बाद दूद और वो ये कहते हैं आगे के सूत्र में कि इनका क्रम उल्टा सीधा मत करना कभी, मान ने सुबह के भोजन के बाद दूद पी लिया, रात के भोजन में जूस पी लिया, या मठा पी लिया, वो कहते हैं ये उल्टा क्रम आप मत करना, क्यों नहीं करना, तो आगे वो explanation देते हैं, वो ये है, बहुत महत्तुका, कि हमार शरीर को मठे का पाचन होने के लिए, जो रस की जरूरत होती है, रस मने एंजाइम, जो एंजाइम या रस की जरूरत होती है, वो दुपहर को ही होते हैं पेट में, इसी तरह हमारे शरीर में दूद का पाचन होने के लिए, जो रस की जरूरत पढ़ती है, या एंजाइम की जरूरत जूस पचाने के लिए है वो सुबह ही होते इसलिए आप नियम बना लो breakfast में जूस, lunch में मठा, चाच और डिनर में दूद बच्चों को भी यही नियम बड़ों को भी यही नियम अब आप कहेंगे हमारे बच्चे तो जाते हैं, दूद पीकर जाते हैं तो बदल दो जूस पीकर भेजो या पिला कर भेजो और आप कहेंगे जी पीएंगे नहीं आप जैसी आदट डालेंगे बच्चे वैसे ही होने वाले हैं क्योंकि बच्चे अपने से कुछ नहीं सीखते वो आपका सिखाया हुआ है सारा कुछ तो अब तक आपने बच्चों को दूद पीने की आदट डाली है आज से माफी मांगलो के गलती हो गई हमसे अब हम आपको चाहते हैं कि आप जूस पीके जाओ क्यों जाओ तो उनको ये बात समझाओ और शायद समझ जाएं वो भी समझ जाएंगे तो उनकी भी जिंदगी में ये पर्मनेंट हो जाएगा सुबह के नाश्टे के बाद जूस पीना दुपहर के बोजन के बाद मठा रात के बोजन के बाद दूद ये सूत्र है अभी इसके आगे का सूत्र बागवट्टी जी कहते हैं कि आप खाने के देड़ घंटे के बाद पानी पीएं क्योंकि जठर के अगनी के प्रभाव में खाना देड़ घंटे तक रहता है तो पानी कैसे पीएं कैसे पीएं पानी तो हमारे याँ पानी पीने के बहुत तरीके हैं लोटा मूँ से लगाया गड़ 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 उतार लिया गिलास मूँ से लगाया गड़ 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 उतार लिया क्या ये तरीका तो बागवट्टी जी कहते हैं नहीं ये तरीका बिल्कुल गलत है पानी पीने वो कहते हैं कि पानी को पूरा पानी उतारें गले के नीचे और एक एक गूट पानी उतारें गले के नीचे, दोनों में जमीन आस्मान का अंतर है, क्या अंतर है, मैं आपको एक महत्तो की बात समझाना चाहता हूँ, ये जीवन भर याद रहे तो बहुत अच्छा, हमारे पेट में भोजन को पचाने के लिए अगनी होती है, और इस अगनी को तिव्र करने के लिए अमल होता है, अमल, एसिड, आप जानते हैं, पेट में अमल बनता है, प्राकरतिक रूप से बनता है, अब पेट में तो अमल बनता है, और भगवान ने ऐसी व्यवस्था की है, कि पेट में अमल दिया है, और मुह में छार बनता है, जिसको लार कहते हैं आप, लार सलाइवा, सैलिवा, लार, लालारस अलग-अलग नामों से आप जानते हैं तो मुँ में बनती है लार ये है छार और पेट में बनता है अम्ल आप थोड़ा भी अगर विग्यान जानते हैं तो आप जानते हैं कि छार और अम्ल को मिलाओ तो हो जाता है न्यूट्रल अमल और छार आपस में मिलें तो न्यूट्रल होता है माने सामन्य चीज बनती है जिसको हम लोग कहते हैं लवण एक लवण होता है नमक वो अलग है केमिस्ट्री के लवण की बात कर रहा हूँ तो अम्ल और छार आपस में मिलते रहें तो न्यूट्रल होते हैं अम्ल का मतलब है जिसका pH 7 से कम है और छार का मतलब है जिसका pH 7 के आगे है और न्यूट्रल का मतलब जिसका pH 7 है यह जो पानी है ना पानी यह ना अम्ल है ना छार है यह न्यूट्रल है तो बागवट्टी जी कहते हैं कि पेट आपका अक्सर पानी के जैसा रहे तो बढ़िया और जिनका पेट पानी के जैसा माने पेट की अमलता ना बढ़े और पेट का छारपन भी ना बढ़े पी एच साथ के आसपास रहे तो बागवट्टी जी कहते हैं ऐसे व्यक्ति को सौ से ज्यादा वर्ष जीने की पूरी गारंटी है बिना एक भी दवा खाए और बिना चिकित्सक के पास जाए अब आपके पेट में अमल बन रहा है मुँ में लार बन रही है अगर पानी आप गूट गूट पीते हैं तो ये पानी के साथ लार मिलके अंदर जाती है और पानी एक साथ गड़ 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 पीते हैं तो कम लार पानी के साथ मिलकर जाएगी ये लार बन रही है अंदर जाने के लिए बाहर निकालने के लिए नहीं क्योंकि अंदर पेट के अमलुको शान्त रखना है इसके लिए चार है तो वो ये कहते हैं कि घूट घूट पिया पानी अगर सिप सिप करके आपने पानी पिया तो ज़्यादा लार अंदर जाएगी तो अमल को शांत करने में मदद आएगी इसलिए आपका पेट निूटरल रहेगा और आपकी जिन्दगी बिना किसी दवा और रोक के आराम से सो डेड़ सो साल हो जाएगी इसलिए पानी घूट घूट भर के पिये और एक साथ गड़ गड़ पानी पियेंगे तो लार पानी के साथ मिल नहीं पाएगी तो अंतिम रूप में जब वो पहुँचेगा पानी तो खाली पानी होगा और वो उतना निूटरलाइज नहीं कर पाएगा पेट को उस तरह से सामान यवस्था में नहीं ला पाएगा हाला कि पानी भी अमल को कम करता है क्योंकि अमल में पानी मिलाओ तो अमल की ताकत कम होती जाती है तो पानी कम तो करेगा लेकिन लार के साथ जो पानी कम करेगा वो बिलकुल अध्वुत होगा बागबटी जी आगे कहते हैं बहुत ही महत्तु की बात है ये सबाब के लिए वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति सिप सिप करके पानी पिए, वो देखें जानवर कैसे पीते हैं, चिडिया कैसे पानी पीते हैं, चिडिया एक ड्रॉप उठाती है, आप ध्यान देना, चिडिया एक ड्रॉप उठाएगी, फिर उसको ऐसे ऐसे मूँ में चलाएगी, फिर पानी को चाट चाट के पिएगा शेर पानी को चाट चाट के पिएगा जादातर जानवर पानी को ऐसे ही पीते हैं वो जानवर हमसे जादा स्वस्त हैं किसी को डाइविटीज नहीं है कोई ओवरवेट नहीं है किसी को diabetes नहीं, कोई overweight नहीं, किसी को joint spain नहीं, किसी को कुछ नहीं क्योंकि वो पानी पीने का नियम जानते हैं, बागवट के पक्के चेले हैं, ये सब जानवा है बिना बोले और बिना कहें, तो आप भी हो जाएं, बागवट जी कहते हैं कि पानी थोड़ा लीजिए, जैसे चड़िया पीती है, उसको मुह में चड़िया ऐसे ऐसे करती है न, गुमाती है, तो आप भी पानी को थोड़ा गुमाईए, फिर पी जाएं, थोड़ा पानी कोई रोग आने की संभावना नहीं मैंने आपके सारे रोगों की एक दवा तो मैंने ये एक्सपरिमेंट शुरू किया ये मैंने पढ़ा था छे साल पहले बागवट जी को मैंने छे साल पहले पढ़ना शुरू किया तीन साल पढ़ने में लग गया और तीन साल समझने में तो आपको सुनकर हिरानी होगी हमारे जो दोस्त हैं सहयोगी हैं जिनका वजन बहुत ज्यादा था उन्होंने पानी सिपसिप करके पीना शुरू कर दिया और भोजन के डेड़ घंटे के बाद पानी पीना शुरू ये दो सूत्रों का ही परिणाम है कि सब के वजन पहले से आ 70 किलो का है बिना कोई दवा खाए बिना भोजन में कोई बदला होगी है सिर्फ पानी पीने का तरीका बदला फिर मैंने डॉक्टरों से बात की कि ये चक्कर क्या है तो उन्होंने का बात सीधी सी ये है कि जो लार है ना ये दुनिया की सबसे अच्छी औशदी है इसकी जानवरों को देखा होगा उनको कभी भी कोई चोट लगे तो वो अपने लार से ही ठीक कर लेते हैं चाट चाट के क्योंकि उसमें मेडिसिन है तो मनुष्य की लार में भी है अब वो ये कहते हैं कि भारत के वो मनुष्य या इस्त्रिया और पुरुष बहुती पाते हैं जैसे तंबाकू खाने वाले लोग थूकते ही रहते हैं उसको थूकते ही रहते हैं घुठका खाने वाले लोग मावा खाने वाले लोग थूकते ही रहते हैं तो डॉक्टर लोग कहते हैं कि वो जिन्दगी की सबसे महतुकूर चीज को थूक रहे हैं जिसको बनान के लिए भगवान ने एक लाख ग्रंतियां आपके मूह में दी हैं आप जानते हैं ये लाख पैदा होने में एक लाख ग्रंतियों का काम होता है एक लाख ग्रंतियां हैं जो राद दिन आपके लिए लाख बनाती हैं और आप गुटका खाखा के उसको थूकते रहते हैं तो स आगमटे जी की डिक्शनेरी में नहीं है वो कहते हैं कि एक ही कंडिशन में आप कुछ थूक सकते हैं जब कफ बहुत बढ़ा हुआ हो तबी बस उसके अलावा दूसरी कोई कंडिशन नहीं कि आप थूक हैं तो यहां तो बिना कफ बढ़े हुए तंबाकू खाखा के गुठक खाखा के थूक रहें तो यह थूकना नुकसान दायक है गुठका तो नुकसान दायक है यह तंबाकू तो और भी नुकसान दायक है उससे भी ज़्यादा थूकना तो मत थूकिये तो फिर आप कहेंगे जी पान खाएं तो पान खाने के लिए नियम बताया बहुत माइक्रो लेवल पर कैलकुलेशन है बागबट जी वो कहते हैं कि पान खाओ तो कथा मत लगाओ बिना कथे का पान खाओ थूकने की गरजी नहीं क्योंकि जो भी खाओगे वो चूना है केल्शियम है तो अंदर जाएगा और वो केल्शियम क्या क्या अदुबत काम करेगा वो कल बताने वाला हूँ मैं तो वो कहते हैं कि पान भी खाना है तो थूकना नहीं है कथा है तो थूकना पड़ेगा कथे बिना ही पान खाओ मने हमारे पुराने पूरवज और भुजर्ग जो तंबाकू का नहीं कथे का नहीं सिर्फ चूना लगाके जो पान खाते हैं वो बागवटके चेले सब के सब शिश्य उनके तो वो कहते हैं पान भी खाना तो थूकना नहीं है जो मुँ में लार के साथ पान है वो अंदर ही जायत क्योंकि पान और चूना दोनों ही मेडिसिन है एक वात नाशक है और दूसरा पित नाशक है और कफ का भी नाश करता है पान तो पित और कफ दोनों का नाश करता है और चूना वात का नाश करता है तो वो कहते हैं कि पित और कफ का नाश कर दिया पान ने चूने ने कर दिया वात का तो वादपित कफ तीनों ही संतुलित है तो पान खाके तो जिन्दगी भर निरोगी रह सकते ये है तो आपको पानी पीना है गुड़ गुड़ बरके ताकि ज्यादा लार अंदर जाए और पानी को बच्चों की तरह से मुँ में गुमाईए जैसे बच्चे अक्सर करते ना वो बहुत अच्छी क्रिया है ठीक है अब आगे चलता हूँ आगे का एक सूत्र है बागबट जी को आ कि पानी कभी भी पीए तो ठंडा ना पीए पेट को दुरुस्त रखने के लिए ही हैं ये सारे सूत्र आज जो मैं कह रहा हूँ पानी जब भी पीएं तो ठंडा ना पीएं कैसा पानी पीएं जी तो वो कहते हैं कि आपके शरीर का तापमान देखें उसके अनुसार के तापमान का ही पानी पीए माने शरीर के तापमान के बरावर का पानी पीए माने गुन-गुना पानी पीए गुन-गुना शब्द है एक शब्द है कोमबट कोमबट शब्द गुजराती है नहीं मराठी है शाई हाँ गुनगुना पानी पीएं नव सेका पानी कहते हैं राजिस्थान में नव सेका हलका गरम हलका गरम गुनगुना पानी पीएं कभी भी पानी की गर्मी शरीर के तापमान के ऊपर ना हो ऐसा पानी पीएं तो आपका शरीर का तापमान है 37 डिग्री तो 37 डिग्री अगर आप पानी को ले के जाएंगे तो वो गुन-गुना ही होता है रूम टेंपरेचर के ऊपर रहता है बॉडी टेंपरेचर के बराबर रहता है तो ऐसा पानी पीए गुन-गुना ही पानी पीए क्यों अभी मन में प्रशनाएगा क्यों हम तो जी ठंडा पानी पीते हैं फ्रिज का पानी पीते हैं बरफ डाला हुआ पानी पीते हैं तो बागवट जी इसको बहुत अच्छे से समझाते हैं और आधुनिक विज्यान का इसमें मैं जोड़ कर आपको समझाता हूँ आप अगर थंदा पानी पी रहे हैं कल पना करिए तो पानी क्या करेगा पेट में जाएगा सीधा सीधा और पेट को थंदा बनाएगा जिसका जैसा गुण है वो ही तो करेगा न बरफ का गुण है थंदा करने का तो बरफ डालकर पानी में आप पी रहे हैं तो बरफ का गुणपू पानी में आ गया अब पानी आपके पेट को थंड़ा करेगा अगर पानी ने पेट को थंड़ा किया तो अगर पेट थंड़ा हो गया पानी के असर में क्योंकि शरीर के सारे ओर्गन पेट से ही जुड़े होए चाहे वो आपका हर्ट हो, चाहे किड्नी हो, चाहे लीवर हो और अगर शरीर ठंडा हो गया तो जैराम जी किये जाईए यमराज के पास यहाँ फिर आपके लिए कुछ नहीं है तो पानी अगर पेट में गया और उसने पेट को ठंडा कर दिया तो आप ठंडे हुए, आप ठंडे हुए तो मर जाएंगे, मृत्तिव आएगी तो कभी भी ठंडा पानी ना पिये एक, विशलेशन दूसरा विशलेशन, कि अगर पानी आपने ठंडा पिया और आपका पेट जीवित है, जीवित होने से मतलब फंक्शनल है, काम अच्छे से कर रहा है तो तुरंथ पेट उस पानी को गरम करने पर लगेगा आपका जो जठर इस्थान है ना, वो तुरंथ उस पानी को गरम करने पर लगेगा तो पानी को गरम करने के लिए उसको अत्रिक तूर्जा की जरूरत पड़ेगी और अत्रिक तूर्जा उसको रक्त में से आएगी तो शरीर के सब हिस्सों का रक्त पेट की तरफ जाएगा थोड़ी देर के लिए शरीर के सारे हिस्सों का रक्त जो पेट की तरफ गया है उसने बाकी हिस्सों में रक्त की कमी कर दी मान लीजे हिर्दय का रक्त पेट में चला गया ब्रेन का रक्त पेट में आ गया क्योंकि ब्रेन का सबसे पहले आता है क्योंकि ग्रेविटी का फोर्स है ना काम करता है तो ब्रेन का सबसे पहले आता है हिर्दे का उसके बाद आता है दूसरे अंगों का रक्त सब पेट की तरफ गया तो बाकी अंगों को रक्त की कमी आई और ये कमी हर समय ऐसे ही आती रहे आप ऐसे ही ठंडा पानी पीते रहे ऐसे ही कमी आती रहे पीते रहे कमी आती रहे तो एक दिन वो अंग काम करना बंद कर देंगे क्योंकि उनको रक्त की सप्लाई कम होई है और वो अंगों ने काम करना बंद किया तो ब्रेन हैमरेज हो गया वो अंगों ने काम करना बंद किया तो परेलिसिस हो गया वो अंगों ने काम करना बन किया तो हर्ट अटेक हो गया तो ये सारी बीमारियों को क्यूं बुलाते हैं ठंडा पानी पी के माने ठंडा पानी ना पिया बागवट्टी जी का मैंने मेरे जीवन में भी देखा दुनिया में कुछ ऐसे लोग हैं जो एकदम चिल्ड वाटर पीते हैं अमेरिका में यूरोप में ज़्यादा लोग चिल्ड वाटर पीते हैं पानी को फ्रिज में रखते हैं और वो रखा रहता है चार पांच दिन खूब ठंडा हो जाता है फिर उपर से बरफ डालते हैं फिर पीते हैं इतना ठंडा पाने की परिणाम क्या देखा है मैंने मैंने उन लोगों को देखा जो चिल्ड वाटर पीते हैं वो सबेरे सबेरे अगर संडास घर में गए टॉयलेट में तो एक एक घंटे बाहर नहीं निकलते कभी-कभी तो दो-दो घंटे नहीं निकलते बैठे ही रहते अंधा उनको पूछो भाई क्या कर रहे थे दो घंटे टॉयलेट रूम में कहते हैं जी न्यूस पेपर पढ़ रहे थे मैगजीन पढ़ रहे थे क्यों पढ़ रहे थे टॉइलेट रूम तो न्यूस पेपर के लिए बनाया नहीं है तो कहते हैं टॉइलेट आती ही नहीं मने स्टूल पास होता ही नहीं संदा सोती नहीं, उतरती नहीं, तो क्या करें? और वो बिचारे वहाँ बैठे बैठे कई बार इतने परिशान हो जाते हैं कि आह! तरह तरह की आवाजा निकालते हैं फिर भी नहीं आती, फिर वो गाना गाते हैं मेरे सपनों की रानी कभी आएगी, और कभी-कभी जब बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं न तो एक गाना गाते हैं एक बार आजा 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 वो तब भी नहीं आती है यह है समस्या माने मैं कहना यह चाहता हूं कि जो लोग बहुत ठंडा पानी पिएंगे उनको एक बीमारी है वो है कौश्ट बद्धता बद्ध कोश्ट होना कौश्टिपेशन का मतलब आपकी जो इंटेस्टाइन है न लार्ज इंटेस्टाइन वो एकदम ऐसी संकुचित हो गई ऐसे रहना चाहिए उसको वो हो गई संकुचित यह ठंडे पानी का असर है तो अगर आपकी लार्ज इंटेस्टाइन ऐसी हो गई तो आपकी जिंदगी भी ऐसी हो जाएगी इसलिए कभी भी ठंडा पानी ना पियें अब परसों एक बात मैंने कही थी कि फ्रिज का रखा कुछ ना खाएं तो यह पानी भी उसी का हिस्सा है फ्रिज का रखा हुआ पानी ना पियें बरफ डाला हुआ पानी ना पियें आइस क्रीम कभी भी ना खाएं क्योंकि वो भी ठंडी है और मैं आपको एक विनमरता पूर्वक कह देता हूँ वो बात वैसे आगे आएगी बागवट्टी जी कहते हैं कि दो विरुद्ध चीज़ें एक साथ ना खाएं कभी भी तो गरम भोजन और ठंडी आइस क्रीम कभी न खाएं अक्सर मैं शादियों में बरातों में जाता हूँ तो वहां मैंने देखा है कि भोजन गरमा गरम कराएंगे अंत में आइस क्रीम जरूर खिलाएंगे सर्वनाश बुला बुला के हमारा सत्या नाश करते हैं इन्विटेशन दे कर बुलाएंगे आओ हमारे यां महमान बन कर तो पहले गरम खाना खाओ पीचे से ठंडी आईस्क्रीम खाओ, ना मरो तो जल्दी मर जाओ, ऐसा आजकल आतित्य इस देश में चल रहा है, पहले कहते थे अतिती देवो भवे, अभी अतिती दुश्मन भव, तो यह जो ठंडे होने की बात है, यहीं पर मैंने आपको जोड़ दी है, वैसे यह कल भी आ आने वाली है, परसो सोरी, तो आपके जीवन में यह नियम बहुत ध्यान से पालन करें, सूत्र पालन करें, कि पानी हमेशा घूट घूट पीए, ठंडा पानी कभी न पीए, भोजन के डेड़ घंटे के बाद पानी पीए, अभी चौथा सूत्र, आज का आखरी सूत्र, ब दिन की शुरुआत में सबसे पहले पानी पीए, माने सुबह उठते ही पानी पीए, यह है मतलब कहने का, दिन की शुरुआत में सबसे पहले पानी पीए, माने सुबह उठते ही पानी पीए, आयुर वेद के बिविन चिकितसकों ने और वेदियों ने इसको का उशा पान कर अगर आप सुबह उठते ही बिना मूध होए पानी नहीं पी सकते तो रात को कुला करके सोईए, दात साफ करके सोईए, दंतवंजन करके सोईए, दातुन करके सोईए, उठते ही पानी पीजे क्यों? कारण पूछिए कारण उसका ये है कि राद बर जब आप सो रहे थे तो शरीर की सारी क्रियाएं तो शितिल हो जाती है लेकिन ये लार बनने की क्रिया जादा शितिल नहीं होती ये चालू रहती है तो राद बर आपने लार बनाई है मुह में जगे जगे जमा है वो अंधर जाना बहुत जड़ुरी है क्योंकि वो बेश कीमती है बागवटी जी कहते है वो बाकी 24 गंटों में सबसे ज़ादा कीमती है तो सुबे सुबे जो लार बन रही है ये अंदर जानी ही चाहिए इसलिए बिना कुला की ये पानी पीने का नियम है इसी को उशा पान कहा जाता है तो सुबह उठते ही पानी पीएं कितना पीएं जी तो उन्होंने एक से सवा लीटर का कैलकुलेशन दिया वयस्कों के लिए वयस्क वाने अठारे से साथ साल एक से सवा लीटर और अठारे से नीचे वाले जो लोग हैं उनके लिए पॉन लीटर माने साड़े साथ सो ग्राम और साथ के उपर वालों के लिए भी साड़े साथ सो ग्राम साथ सो पचास ग्राम साथ सो पचास ग्राम माने कम से कम दो गिलास बुजर्गों के लिए, दो गिलास बच्चों के लिए और तीन गिलास आपके उम्र के लोगों के लिए कम से कम इतना पानी पी है पीने का तरीका मैंने बता दिया वो घूट-घूट, सिफ-सिफ करके ही पीना है मुँ में घुमा-घुमा के पानी पीना है बागवट्टी जी ने ये जो कहा न सुबह की लार बहुत कीमती होती है मैंने इस पर थोड़े कुछ एक्सपरिमेंट किये पिछले एकात साल बहुत सारे कुछ पेशेंट ऐसे हैं जिनको डाइबिटीज है और डाइबिटीज की कंडिशन में आप जानते हैं कि कोई घाओ हो जाए घाओ तो जल्दी भरता नहीं तो मेरे पास ऐसे कुछ आठ दस पेशेंट है जिनको ऐसी ही कंडिशन है डाइबिटीज होने के कारण शरीर में फुनसी हो गई फोड़ा हो गया घाओ बढ़ गया वो भरता नहीं मैंने उनको दवाएं बंद किया होमियोपैथी का फिर मैंने का बईया बागबटी जी ने का कि सुबह की लार बहुत कीमती है तुम ऐसा करो सुबह उठते ही जो लार है ना उसको लगाओ तुमारे घाओ पे और आप देखेंगे चमतकार पंद्रे से बीस दिन में घाओ भरना शुरू तीन महिने में बिलकुल बराबर एक तो मेरे पास गैंगरीन का पेशेंट है गैंगरीन हुआ डॉक्टर कहता तब पैर काटना ही पड़ेगा इसका कुछ होता नहीं अभी और कोई उसने बिचारे ने साल बर लार लगा लगा के यह अपना ठीक कर लिया तब मेरे समझ में आया है कि जानवर हमसे ज़्यादा होशे आ रहे है चोट लगते ही वो चाटना शुरू कर देते हैं फिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चशमे हैं आँखों पर अब उनके माबाब बहुत परेशान है कि यह चशमा कैसे उत्रे मोटे मोटे चशमे हैं चोटे बच्चों तो मैंने उनको भी सिखा दिया देखो सबेरे सबेरे सोकर उठो और मुझा थूक आँख में लगाओ काजल की तरह से तो बच्चों ने चालू कर दिया बच्चे बहुत बोले होते हैं सीधे होते हैं कोई भी बात अगर समझ में आये तो करते हैं अब आपको हिरानी होगी कि चश्मे उतर गए सिर्फ ये लार लगाने से आप भी करके देख लीजे जिनको भी चश्मे बस अंतर इतना है कि बच्चों को जल्दी उतरे आपको थोड़ा देर में उतरेंगे लेकिन उतर जाएंगे उम्र जादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाएंखों की रोशनी बढ़ानी है तो मू की लार सुबह सुबह की आँखों में लगाईए काजल की तरह से और एक बताता हूँ एक बीमारी आती है जिसको हम कहते हैं कंजक्टिवाइटिस आँखों की बीमारी है अक्सर उसमें आँखें लाल हो जाती है आँखों में बहुत जलन होती है जैसे खून उतर आया हो आँखों में वो कंडिशन हो जाती है कोई भी आयुर्वेद की दवा आप खाएंगे तीन से चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है लेकिन अपकी बार अगर ये बीमारी आये तो आप ये करना सुबह सुबह उठते ही मूँ की लार लगाना 24 गंटे के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा बीमारी कहां गई 24 गंटे में ठीक होती है अगर बच्चों में बच्चपन से आँखों के ऐसे कोई रोग है जैसे मेरे पास एक छोटा बच्चा है आठ साल का है उसका मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ उसकी आँखें टेड़ी है वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके माता पिता गरीब है और वो ऑपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ लगबग मुझे चार साड़े चार महीना हो गया है और उसका टेड़ापन जिसको हम लोग हिंदी में केते हैं बहेंगापन उसका भेंगापन लगातार कम हो रहा है और आखों की पुतलियां बिल्कुल बीच में सेट हो रही तब मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वैग्यानिक को पूछा दिल्ली में कि यह लार में क्या है एक्च्वली इसका एक्टिव इंग्रेडियन्ट क्या है तो उन्होंने का भाईया जितने एक्टिव इंग्रेडियन्ट मिट्टी में है वो सब लार में है तो मैंने आपको बता है मिट्टी में 18 एक्टिव इंग्रेडियंट्स हैं लार में वो सब के सब है इसलिए लार शरीर के लिए बहुत ही कीमती है बेश कीमती है इसको कभी नश्ट नहीं करना इसकी मदद से आप बहुत सारे रोग ठीक करते और दो चार बातें बता दू क्या-क्या रोग और ठीक कर सकते आपके शरीर में कोई दाग हो गया धबा हो गया जैसे जल गए जलने का दाग होता है न उस पर नियमित रूप से सबेरे की लार की थोड़ी-थोड़ी मालिश करते रही है छे-ाठ महीने में धगा धबा बिलकुल साफ हो जाए जले हुए का धबा शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेद दाग दिख रहा है या काला दाग हो गया या फलाना हो गया या ढिमाका हो गया एक्जीमा हो गया मालो खराब बीमारी की बात करूँ एक्जीमा हो गया एक्जीमा पर रोज सुबह की लार लगाई है मालिश करते रही है छे-ाठ महीने के बाद देखिएगा साफ और एक्जीमा से भी ज्यादा खराब बीमारी है सोराइसिस वो भी ठीक होती है इसी लार से बस इतना है कि साल भर करना पड़े मुफत का इलाज है फोकट का इलाज है बागबट जी ने जितने भी इलाज बताये है सब फोकट के और मुफत के बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है तो आप इसकिन डिसीज में इसका एक्सपरिमेंट करिए आखों की बीमारियों में इसका एक्सपरिमेंट करिए घाओ हो जाएं कहीं शरीर में उस पर एक्सपरिमेंट करिए फोड़े फिंसियों पर इसका एक्सपरिमेंट करिए मैंने ये चारों एक्सपरिमेंट कियें बहुत अच्छे रिजल्ट है आप भी करिए, रिजल्ट आपको भी मिलेंगे, बस इतना ही है कि आप दूसरों को भी बताते जाएए तो आपने अपना दुख तो कम कर लिया, आप दूसरों का भी कम कराईए ना, तब ही मोक्ष जाएंगे तो मैंने आज आपको चार सूत्र बताए, उनको फिर से रिपीट करता हूँ, सूत्र बताना, ये चार रिपीट करके खतम, फिर प्रश्न पहला सूत्र मैंने बताया था, भोजन अंते, विशमवारी, भोजन के अंत में पानी ना पिए, लगबग देड़ गंटे के बाद पानी पिए, दूसरा सूत्र मैंने बताया था, पानी हमेशा गूट-गूट भरके पिए, सिप-सिप करके पानी पिए, तीसरा सूत्र बता था कि ठंडा पानी कभी न पिए हमेशा गुनगुना पानी पिए और चौथा सूत्र बताया था कि आप सबेरे उठते ही सबसे पहले पानी पिए यह चारो सूत्र बागवट जी ने कहा है पेट को दुरुस्त रखने के लिए सबसे आवश्यक है मने जिन्दगी पर आपका प कि उशा पान करना चाहिए उशा पान भी गुनगुना पानी होना चाहिए और देखिए उशा पान पान जो कहा आपने खाने के लिए तो पान के साथ क्या-क्या लेना चाहिए मैं दूसरे प्रश्न का पहले उत्तर दे दूँ पान के साथ क्या-क्या लेना चाहिए बागव लाइती पान मत खाईए देशी पान खाईए तो स्वाद जितना कसेला होगा पान उतना अच्छा होगा और बागवट जी ने एक बहुत गहरी बात कही है जिसको मैं दो-तीन दिन बाद वैसे एक्स्प्लेन करने वाला हूँ कि जो चीज का रंग जितना ज्यादा गहरा हो जो ज्यादा गहरा हरे रंग का होता है और विलाइती पान हलके हरे रंग का होता है तो बागवटी जी कहते हैं हलके रंग की चीज़ें मत खाईए गहरे रंग की चीज़ें खाईए तो गहरे रंग वाला पान खाईए गहरे रंग की जो भी चीज़ें बरपेट खाईए जैसे बैंगन है गहरे रंका, जामुन है गहरे रंका, टमाटर है गहरे रंका, ये सब एंटी कैंसरस हैं, एंटी डाइबिटिक हैं, एंटी कैंसरस हैं, एंटी अस्थमेटिक हैं, इनकी क्वालिटी आज की विग्यान ने भी प्रूफ किया है, आज का विग्यान ये कहता है कि जो बी रंग है, किसी भी वस्तू में, वो भगवान का दिया हुआ, कोई न कोई ऐसा रस और इंजाईम है, जो आपको गंबीर बीमारियों से बचाता है. तो वो कहते हैं, गहरे रंग का पान काईये, माझने कसेला उसमें ही स्वाद होगा, तो गहरा पान काई उसमें क्या मिला है उसमें सबसे ज़्यादा चूना तो कितना चूना मिला है तो कहते हैं कि एक पान में एक ग्राम से ज़्यादा चूना नहीं मिला है कभी भी एक ग्राम एक ग्राम आप समझते हैं इतना होता है चने का दाना होता है न आधा तोड़ो और उसका आधा कर लो इतना एक ग्राम होता है चने का दाना आधा तोड़ो तो दो हिस्से हुए ये दो हिस्से के चार कर दो और वो एक हिस्सा जो है वो एक ग्राम तो उतना आप चूना लगाईए उस पर फिर चूने के साथ क्या खाएं आप उसमें सौंफ खाएं सौंफ का नियम उन्होंने बता सौंफ खाएं दूसरा कहते हैं कि इसमें थोड़ी अजवाइन डाले अजवाइन दो चार दाने जादा ने और वो कहते हैं लवंग डाले मने लॉंग और कहते हैं बड़ी इलाइची और वो कहते हैं कि गुलाब के फूल का रस मतलब गुलकंद जिसको आप कहते हैं ये चीजें उन्होंने बोली हैं पान में नियमित रूप से खाने के लिए अब इसमें उन्होंने जो बोली नहीं हैं वो बात ध्यान रखे सुपारी कहीं नहीं कहा कत्था कहीं नहीं कहा तो मैंने सुपारी और कत्था छोड़ कर ही पान खाए ठीक है तो पान में क्या खाए दूसरा इन्होंने जो आपने पूछा कि सुबह का जो उशा पान का पानी है तो उसको गुनगुना करने की जरूरत नहीं है बाकी सभी पानी को गुनगुना करके ही पीना चाहिए क्यों ये जो तावे के बरतन में रखा हुआ पानी है उसमें वही क्वालिटी है जो गुनगुने पानी में इसलिए तामर पातर के पानी को सुबह गरम करने की जरूरत नहीं रात में आपने भरके रखा सुबह उठकर पी लिया बाकी कोई भी पानी, स्टील के बरतन वाला है तो गुन-गुना करिए आप मिट्टी के घड़े का पानी है तो गुन-गुना करिए और आपके पास क्या होता है पानी बरने के लिए और तीसरा कोई अल्यूमीनियम में तो पानी कभी मत रखिए प्लास्टिक में पानी कभी मत रखिए स्टील वैसल्स में हैं तो गुनगुना करके ही पीजिए स्टील वैसल मने, स्टेनलेस स्टील के वैसल में पानी है तो गुनगुना ही पीजिए मिट्टी के बरतन का पानी है तो गुनगुना ही पीजिए तामर पात्र एक उन्होंने कहा कि जिसके पानी को गरम करने की जरूरत नहीं सीधे पी सकते है आप बोलेंगे जी क्या रोज दिन भर तामर पात्र का पानी पी सकते हैं तो जरूर पी सकते हैं तीन महीने इसके आगे नहीं ये आप जरात सोचिए ध्यान से वो ये कहते हैं तीन महीने आप पी सकते हैं लगातार तामर पात्र का पानी फिर बीच में 15-20 दिन का ब्रेक दे फिर तीन महीने पी सकते हैं ये ब्रेक दे दे कर पी सकते हैं लगातार पीएंगे तो तावे की अधिकता से होने वाली जो बीमारियां हैं वो हो जाएंगे हाँ, सुबह तो लगातार पी सकते हैं सुबह की तो कोई बात नहीं ये पूरे दिन की बात हो रही है कोई लोग ऐसे हैं कि पूरे दिन ही तावे के बरतन का पानी पीते हैं तो बागबटी जी ये कहते हैं कि तीन महीने लगातार पी जी ये पूरे दिन फिर उसके बाद पंदरबीस दिन ब्रेक दे दीजे पंदरबीस दिन को दूसरा पानी पील फिर आप बापस तीन महीने कर सकते हैं फिर ब्रेक दे दीजे फिर तो चौबीस घंटे वाले जो लोग है तामर पात्र का पानी पीने वाले उनके लिए यह नियम है सुबह का तो तामर पात्र का ही सबसे अच्छा है हाँ बहुत अच्छा सवाल है बहुत बहुत अच्छा सवाल है देखिए इस सवाल को मैं और थोड़ा विक्सित करूँ मैं इंतिजार करना था कोई पूछे तो मैं बताओ यह सवाल कुछ इस तरह का है कि मठा है ना उसमें पानी ही है आप जानते है शायद उसमें 90 प्रतिश होता है और जूस पी रहे हैं उसमें भी पानी ही है और दूद पी रहे हैं उसमें भी पानी है अब बागवट जी एक तरफ तो कह रहे हैं कि खाने के बाद पानी मत पियो और दूसरी तरफ कह रहे हैं मठा जरूर पियो दूद जरूर पियो और फलकारस पियो तो उसमें त सुन्दर एक्स्प्लेनेशन बागवट जी करते हैं वो ये कहते हैं कि पानी का जो गुण है वो अपना कुछ नहीं ये बात ध्यान से समझें पानी का जो गुण है वो अपना कुछ नहीं है पानी को जिस पात्र में रखा है या जिसमें मिलाया है उसी का गुण वो धारण कर आपने पुराना गाना सुना है पानी रे पानी तेरा रंग कैसा फिर आगे है जिसमें मिला दो उस जैसा तो पानी का रंग गुण और धर्म तीनों ही वही होते हैं वो जहां मिल गया तो आपने पानी को मिलाया दही में तो अब वो पानी का गुण नहीं है अब वो दही का ग गुण धारन करेगा पानी को आपने मिलाया जूस में माने फल में तो फल के जो गुण है वो पानी में आ जाएंगे और पानी है दूद में तो दूद के सारे गुण वो धारन कर लेगा तो पानी अगर सीधा पी रहे हैं इंडिपेंडेंट तब उसके अपने गुण धर्म हो पीजिए। दूद पीने को खुली चूट है, पेट भरके पीजिए। जूस पीने को भी खुली चूट है, साधा पानी मत पीजिए। अब दही का गुण क्या है? अठगनी को प्रदीप्त करने का गुण है दही में। क्योंकि जो वस्तू में भी चिकनाई आ गई, चिकनाई समझते हैं आप फैट, दही में भरपूर चिकनाई है, दूद से ज़्यादा चिकनाई दही में है, दही से ज़्यादा चिकनाई में है, और सबसे ज़्यादा चिकनाई घी में है, तो बागवट्टी ची कहते हैं कि जि और प्रदीप्त होती है माने खाने को और जल्दी से पचाएगी खाली पानी अगनी को शांत करता है लेकिन पानी किसी में मिलाया हुआ अगनी को प्रदीप्त करेगा क्योंकि उसके गुण वस्तू के हिसाब से हो जाते जी राजीव भाई आईस क्रिम खाने के बाद हम लोग काफी है चाई पिके और उसका ये सवा सत्यानाश रीजन बताऊंगा परसों क्योंकि ये परसों आने वाला है देखिए मैं बताता हूँ आपको अभी बता दू कोशिश करूँगा शॉर्ट मैं बताऊं क्योंकि और प्रशन के लिए उत्तर के लिए समय रहे कभी भी कोई गरम चीज आप जैसे ही खाते हैं कोई भी गरम चीज चाई पिया या कॉफी पिया या गरम दूद पिया या गरम खाना खाया तो पेट फिर वही काम पे लग जाता है क्या काम है पेट का पहले ज़्यादा गरम वस्तू को पेट के तापमान पर लाता है पेट आपका पेट का तापमान वही है जो मू का है और बगल का तापमान मू का तापमान में थोड़ा अंतर रहता है लगबग एक से डेल रही तो पेट का तापमान लगबग 49 से 40 डिगरी के आसपास है अब आपने 40 डिगरी से उपर की कोई वस्तु खाई जैसे चाय पी तो वो 40 से उपर की है कॉफी 40 से उपर की है तो तापमान अंदर जो है ना 55 डिगरी 60 डिगरी अगर चाय का है तो पेट उसको पहले 40 डिगरी पर लाएगा और उसके लिए एंटी रियक्शन होता है पानी को ठंडे से गरम करेगा फिर गरम से ठंडे तो ये काम में जब तक पेट लगा हुआ है तब तक आपने कोई ठंडी चीज खाली जैसे उन्होंने का आईस्क्रीम खाले कॉफी के बाद आईस्क्रीम खाले अब कन्फ्यूजन वहाँ ये होता है कि क्या करे वो पहले गरम कॉफी को ठंडा करे या ये जो गरम संडी आईस्क्रीम आई इसको गरम करे तो फिर तो बहुती कन्फ्यूजन होता है ऐसा confusion जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं गाड़ी इसको मैं समझाने के लिए किरा हूँ गाड़ी चला रहे हैं और हर एक ही मिनट में आपको दो तीन गेर चेंज करने पड़े एक ही मिनट में टॉप गेर से फस्ट में आना पड़े फस्ट से आपको टॉप गेर में जाना के अप पेट को gear change करना पड़ेगा तुरंत, तो इसमें हो जाएगी समस्या, इसलिए कॉफी चाए के बाद थंडी आइसक्रीम खाये, और थंडी आइसक्रीम के बाद चाय कॉफी खाये, गरम भोजन के साथ कभी भी आइसक्रीम और बरफ आदी ना काये, और बरफ आदी के सा बहुत अच्छा सवाल है यह मैं कल बात करूं क्योंकि कल वो सूत्र आने ही वाला है जी देखिए इन्होंने एक बहुत अच्छा सवाल पूछा है दूद को बागवट्टी जी ने बोला है शाम को ही पीना है अब इनका प्रश्णी है कि हम सुबह चाए पीते हैं कौफी पीत ना हुआ है ज़ादा से ज़ादा 400 साल पुराने तो चाए कॉफी के बारे में उनका पूरा शास्तर मौन है मने कहीं एक भी सूत्र ऐसा नहीं है जहां चाय और कॉफी का जिकर अनकिया काढ़ह तो यह कहते हैं कि जो काढ़ह आपके वात को कम करें आपके पित्ट को कम करें और कफ को कम करे ऐसा कोई भी काढ़ा दूद के साथ मिला कर सुबह पिया जा सकता है कोई भी काढ़ा जैसे आज आप काढ़ा पीने जा रहे हैं वो अरजुन की छाल का काढ़ा है अरजुन की छाल का काढ़ा आप जानते हैं वात को सबसे तेजी से कम करने वाला है शरीर की ज पामलता ही है जो हर्ट अटेक लाती है तो रक्त की एसिडिटी को कम करने की दुनिया में सबसे बड़ी ताकत अगर किसी चीज में बागवट जी ने बताई है तो वो अरजुन की छाल है तो आज आप काड़ा पिएंगे अरजुन की छाल का और दुर्भागे से या सोबहाग और नवंबर ये बात का ही समय है शरीर में वायू का प्रकोप ठंड के दिनों में जादा होता है उस समय अगर आप अरजुन की छाल का काड़ा दूद में बना कर पिएं तो आपके लिए औशदी है जी नहीं गरम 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 क्योंकि वो औशदी है भोजन नहीं है भोजन औ आपके पेटकी आवशक्ता के अनुसार खाएं और सालों साल खाते जाएं औशदी वो है जो थोड़े समय के लिए तातकालिक प्रभाव के लिए आप पिएं तो ये काड़ा औशदी है सुबह के अगर समय नवंबर दिसंबर जनवरी ये तीन महीने हैं जो वात के महीने मा गरम पिए सकते हैं बात को दूर करने वाली आवशधियों का दूद मिला कर और रजन की छाल जाल का पाउडर डाल के पीजिए तो दो फाइदे होंगे बविष्य के लिए आपको हर्ट एटेक फ्री होने की गारंटी बविष्य के लिए और अब तक आपने जो कच्रा खा लिया है इसके निकल जाने की गारंटी क्योंकि ये जो अर्जुन की चाल का पाउडर है रक्त को सबसे ज़्यादा शुद्द करता है और कच्रा रक्त में ही सबसे ज़्यादा जमा होता है जिसको कॉलेस्टरॉल कहते है न वो कच्रा ही है तो अब तक आपके रक्त में जो कॉलेस्टरॉल जमा है इसको निकालना है बाहर तो अरजुन की चाल इसमें सबसे ज़्यादा उपयोगी है और सौभागे की बात ये है कि 40 रुपई किलो मिलती है क्या वाओ? 40 रुपई किलो? 20 रुपई किलो 20 रुपई किलो अरजुन की चाल मिलती है और 1.500 रुपई किलो चाहे मिलती है और 1.400 रुपई किलो कौफी मिलती है और 20 रुपई किलो अर्जुन की छाल मिलती है तो कुछ तो होशियार बनिए, मारवाडी बनिए कुछ तो अपने रक्त में लाईए, मारवाड का, राजिस्थान का, गुजरात का तो 20 रुपई किलो की अर्जुन की छाल नियमित रूप से आप पीजे, मैं आपसे विनमरता पूरवक कह रहा हूँ कि आप सब अपने घर में, तीन महीने, ये जो नवंबर, दिसंबर, जनवरी अभी तो दिसंबर पूरा तो निकल गया, लेकिन जनवरी अभी बाकी है तो 30 दिन आगे जनवरी के रोज सबेरे अर्जुन की छाल का पाउडर दूद में डाल कर पीते रहिए और अगले साल का याद रखिए नवंबर, दिसंबर, जनवरी तो ये तीन महीने अर्जुन की छाल पिया तो पूरे सालवर का कच्रा निकालता है और अगले सालों की गारंटी, हर्ट अटेक फ्री क्वांटिटी कितनी रहनी चाहिए एक गिलास दूद, तो आधा चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर आधा चम्मच मने टी स्पून और इसमें अगर गुड मिलाएंगे तो बहुत अच्छा गुड, गुड नहीं मिले तो एक गुड जैसी चीज आती है काकवी, काकवी आप समझते है, गुड को बनने से पहले की स्टेज है वो तरल गुड होता है, तरल गुड, लिक्विड फॉर्म का गुड, वो काकवी कहलाता है तो या तो काकवी या तो गुड नहीं मिले तो खांड खांड आप समझते हैं और कुछ भी नहीं मिले तो बूरा शक्कर नहीं क्योंकि बागबटी जी की सूची में कहीं शुगर नहीं है क्योंकि शुगर बनती नहीं थी साड़े तीन हजार साल पहले गुड़ बनता था, काकवी बनती थी, खांड बनती थी, बूरा बनता था चीनी बनना दो सो डाइसो साल से शुरू हुआ है जी जी मिश्री बहुत अच्छा बहुत अच्छा आपने कहा, मुझे भूल गया, मैं आपसे पहले ही कहना चाहता मिश्री मिठाईयों में मिश्री सबसे उचे स्थान पर है गुड़ से भी उची है मिश्री तो मिश्री मिले शुद्ध तो वो डालिए आपके अरजुन की चाल और दूद के काड़े में नहीं तो गुड़ डालिए, नहीं तो काक्वी डालिए नहीं तो खांड डालिए, अंत में कुछ नहीं मिलता तो बूरा डाली और बूरा वो वाला, जो राजिस्थान में बनता है बिहार में बनता, उत्तर प्रदेश में, यहां का नहीं, चीनी को पीस के बूरा, वो चीनी ही है, बूरा नहीं, सोंट है तो बहुत अच्छा है, सोंट जो है, अरजुन चाल सोंट अगर मिला के उपयोग करें, तो सर्वोत्तम वात नाशक काड़ा होता, सर्वोत्तम, से बताने वाला हूँ, और किताबों में तो पूरी लिस्ट है, बात के रोग क्या, पित के क्या, कफ के क्या, यह गुटने का दर्द, कमर का दर्द, कंदे का दर्द, हर्ट अटेक, डाइबिटीज, यह सब बात के रोग है, कहां जाता है कि दाल और दही साथ में नहीं लेन बहुत जन कहते हैं तो हम डाल चावल खा लेते हैं और उसके बाद अगर खाने के बाद चाच पीुज पीना चाहिए, देखिए इसमें सूत्रैसा है मैं आगे बताओंगा ये थोड़ा आज के समय के हिसाब से बहुत जरूरी भी है जैन अगर आप में से कोई है तो मेरी बात तुरन समझ जाएंगे दुईदल दुईदल समझते हैं एक दाल के जिसके दुईदल के साथ दही का निशेद है बागबटे जी ने भी कहा है महावीर स्वामी ने भी कहा है गौतमरिशी ने भी कहा है सबने कहा है दुईदल के साथ दही का निशेद है तो अब इनका प्रशन है कि हम ने तो दाल चावल खाया चावल तो ठीक है दाल तो दुईदल ही है अरेर की खाये मूँं की खाये मसूर की खाये तो दुईदल है तो दुईदल के साथ दही कैसा तो उसके लिए बागबटी जी कहते हैं कि कभी भी दुईदल के साथ अगर दही खाएं तो अच्छा है ना खाएं लेकिन खा रहे हैं तो दो बातों का ध्यान रखें कि दही की तासीर बदले और उसकी तासीर को बदल कर जैस यह दाल है वैसी तासीर करें मने दही का प्रोटीन कंटेंट बढ़ाएं वैसे तो है और ज्यादा बढ़ा तो इसके लिए बहुत सरल उपाए है आपके रसोई में रसोई में तीन चीज़ें ऐसी हैं जो दही की तासीर को तुरंद बदलती है एक तो है जीरा जीरा दूसरा है सेंधा या काला नमक सेंधा या काला या काला ये जो आज नमक आ रहा है इसकी बात नहीं कर रहा हूं मैं आयोडीन युक्त नमक नहीं सेंधा नमक या काला नमक तीसरी है अजवाइन तो मेरा ऐसा निवेदन है कि आगर आप ताक पी रहें दाल चावल के साथ तो अजवाइन का जीरे का बगहार ले लें और थोड़ा सेंदा नमक डाल लें फिर पी लें अजवाइन जीरे का बगहार लेकर बगहार लेना तो आप समझते हैं बगहार शब्द तो तो बगहार ले ले अजवाइन जीरे का और थोड़ा सेदानमक फिर ताक पीए माने मज्जिगे पिए माने मठ्या पिए अदरक अदरक की जगे शूट दही में कभी भी अदरक लग उपयोग नहीं होता शूट उपयोग होता अदरक और सूट में थोड़ा अंतर है सूट तो अदरक से ही आता है लेकिन सूट का गुण अदरक से ज़्यादा है फ्रूट्स खा सकते हैं वरपेट वैसे फ्रूट्स का बागवटची कहते हैं सुबह खाएं खाली पेट तो सबसे अच्छा माने नाश्ता ही फ्रूट का करें जूस भी पहिना है तो फ्रूट का पी है तो सुबह का समय फ्रूट के लिए सबसे अच्छा है लेकिन बाकी समय में भी आप फ्रूट कभी भी खा सकते हैं जो प्रकरती के द्वारा पकाया गया प्रकरती के द्वारा पकाया गया मने केलशियम कारवाइड मिलाके नहीं पकाया गया हाँ बिलकुल चाच शरीर के लिए ठंडा करता तो बच्चों को भी दे सकते हैं दे सकते हैं जी दे सकते हैं बिलकुल अजवाइन डालके बच्चों को तीन महिने के बच्चे को चूट ले सकते हैं आप चूंकि मद्रास में रहते हैं इसलिए चूट ले सकते हैं गर्मी के दिनों में सबेरे का पानी तो गुनगुना ही रखिए बाकी दिन का पानी अगर आप पिए तो मिट्टी के बरतन का भी पी सकते हैं संबर्न संबर्न के लिए लार बहुत अच्छी है देखिए आप में से किसी भी माता या बहन को ड्रार्ख सर्किल की समस्या हो आँखों के नीचे काले काले गेरे हैं नियमित रूप से सुबह उठकर अपने लार की मालिश करते रहिए आपके सारे डार्क सर्किल बिल्कुल चले जाएंगे फेर एल लवली से ज्यादा प्रभावी है मटकी का जो पानी होता है गर्मियों में राजस्तान में थंडी से थंडी मटकी लाके हम पीते हैं तो इतना थंडा पानी पीए हैं या नहीं जो मिट्टी के घड़े का पानी है वो रूम तापमान से थोड़ा ही कम है जैसे रूम टेंपरेचर 25 डिगरी होगा तो मिट्टी के घड़े का पानी 23 डिगरी तक होगा तो ज्यादा थंडा नहीं है ये जो फ्रिज का पानी है ये चार डिगरी का होगा तीन डिगरी का होगा यह बहुत थंड़ा है